क्विस्टिन नंबर 6 पार्ट 1 जिसमें हमें साइन फॉर्टि फाइफ माइनस थीटा को प्रूफ करना है के बराबर है तो इस जिसको हमें प्रूफ करना है हम दिलेंगे लेफ्ट एंसाइट को हमारे पास लेफ्ट एंसाइट में मौजूद है साइन फॉर्टि फाइफ डिगरी माइनस थीटा तो इधर हम फार्मला यूज opensuciones करेंगे साइन फॉर्फ एल्फा माइनस बीटा के जो के बराबर है साइन फॉर्फ एल्फा कोसाइन फॉर्फ एल्पा इन्टु साइन फॉर्फ बीटा तो equals to sine of alpha to sine of alpha की जगा 45 आजाएगा into cosine of beta की जगा theta आजाएगा फिर minus cosine of alpha की जगा 45 आजाएगा or sine of beta की जगा theta आजाएगा तो हमारे पास sine of 45 की किमत 1 divided by square root of 2 है into cosine theta minus और हमारे पास cosine of 45 की किमत भी 1 divided by square root of 2 है into sine theta हमारे पास अगर sine of 45 या पिर cosine of 45 हो तो इन दोनों का आजाएगा तो अभी हम इन दोनों में से 1 divided by square root 2 को common लेंगे तो 1 divided by square root 2 हमने common ले ली बाकी हमारे पास उपर से cosine theta minus sine theta बच जाएगा और यही हमारे पास right hand side के बराबर है hence proved question number 6 part 2 जिसमें हमें cosine of 11 minus sine of 11 divided by cosine of 11 plus sine of 11 is equal to tangent 34 को proof करना है तो हम लेंगे left hand side को हमारे पास cosine of 11 minus sine of 11 divided by cosine of 11 plus sine of 11 अब इसको हम क्लिकेंगे cosine of 11 की जगा हम 45 minus 34 भी लेख सकते हैं और इसी तरह minus sine of 11 की जगा फिर से हम 45 minus 34 भी लेख सकते हैं नीचे भी इसी दरखा cosine of 45 minus 34 plus sine of 45 minus 30 40 अब इसको हम एक्सपेंड करेंगे बाई फार्मला तो हमारे पास फार्मला cosine of alpha minus beta अगर हो तो ये बराबर होगा cosine of alpha और cosine of beta फिर plus sine of alpha sine of beta की और हमारे पास अगर sin of alpha minus beta हो तो इसका अंसर sin alpha cosine beta फिर minus cosine alpha और sine beta ये चीदा जाएगा तो हम alpha की जगा 45 और beta की जगा 34 पूट करेंगे एक्वल्स टू तो cosine of 45 minus 34 की जगा ये फार्मले इस होगा तो सबसे पहले cosine alpha ये नी cosine of 45 into cosine of 34 पिर plus का साइन और sine of alpha ये जाएगा ये साइन of 45 into sine of 34 पिर minus का साइन और sine 45 minus 34 पे ये फार्मले इस होगा तो हमारे पास sine of alpha की जगा 45 और पिर को साइन बिठा cosine of 34 उसके बाद minus cosine alpha cosine of 45 sine of 34 और इसके गिर्द ब्रिकिट भी आ जाएगा divided by नीचे भी हमारे पास cosine of 45 minus 34 है तो हम उस पर ये फार्मले ये यूज करेंगे तो सबसे पहले cosine of alpha alpha की जगा 45 और cosine of बिठा की जगा 34 plus sine of alpha alpha की जगा 45 आ जाएगा और sine of beta बिठा की जगा 34 पिर इदर चुंके plus sine है तो फिर plus अभी ये फार्मूला एक्सपेंड होगा sine वालेगा तो सबसे पहले sine of alpha यानी sine of 45 cosine of 34 पिर minus हमारे पास cosine of 45 आ जाएगा और sine of 34 अभी हम cosine of 45 और sine of 45 की जगा उनकी खिम्मत को लिकेंगे तो हमारे पास cosine of 45 की जगा 1 डिवादे बाइ square root of 2 आ जाएगा पिर cosine of 34 पिर प्लस इदर भी 1 over square root 2 and sine of 34 पिर minus into plus minus आ जाएगा sine of 45 की जाएगा 1 over square root of 2 और cosine of 34 वेसे ही आ जाएगा और minus into minus आ जाएगा plus cosine of 45 की जगा 1 over square root of 2 or sine of 34 बच जाएगा डिवादे बाइ निची हमारे पास cosine of 45 की जगा 1 over square root of 2 or cosine of 34 पिर प्लस sin of 45 की जाएगा 1 over square root of 2 ये तो 1 over square root of 2 or sine of 34 और प्लस sin of 45 1 over square root of 2 cosine of 34 पिर माइनस cosine of 45 की जगा 1 over square root of 2 और ये sine of 34 अभी उपर से ये तर्म और ये तर्म आपस में किंसल हो जाएगे क्योंके दोनों आपस में सेम है और इनके साइन उपोजिट है यहापर प्लस यहापर माइनस साइन और निचे में ये तर्म और ये तर्म आपस में किंसल होँगे तो हमारे पास 1 over 2, 1 over square root of 2, sin of 34, plus 1 over square root of 2, sin of 34, बच जाएगा, divided by 1 over square root of 2, cosine of 34, पिर प्लस, 1 over square root of 2, cosine of 34, अभी हम उपर से 1 divided by square root 2 को कामन लेंगे, 1 divided by square root of 2 हमने कामन ले लिए, बाकि इदर से sin of 34, प्लस यहाँ से भी sin of 34 बच जाएगा, divided by, निचे से भी हम 1 over square root 2 को कामन लेंगे, 1 divided by square root of 2, और निचे हमारे पास cosine of 34, यह चीज़, और इदर से भी plus cosine of 34 बच जाएगा, यह दो आपस में किंसल होंगे, बाकि हमारे पास इदर sin of 34 इदर भी sin of 34 है, तो इनके पास यह जो को एफिशन से वो आपस में एड होंगे, तो 1 प्लस 1 होगा, 2 sin of 34, फिर divided by, निचे भी cosine of 34 प्लस cosine of 34 है, तो इसका अंसर भी 2 cosine of 34 आजाएगा, और इदर 2 to cancel, तो हमारे पास sin of 34 divided by cosine of 34 बच जाएगा, और sin divided by cosine का अंसर आजाएगा, तो tangent of 34 आजाएगा, क्योंकि हमारे पास sin theta divided by cosine theta बराबर है, tangent theta के, और ये tangent of 34 हमारे पास right-hand side, तो equals to right-hand side, proved.